तो इस वीडियो की मदद से आप जानेंगे कि आप कैसे ही WebinarKit को इंटीग्रेट कर सकते हैं Pabbly Connect में। तो आप चाहें तो WebinarKit को Pabbly Connect के अंदर ट्रिगर एप्लीकेशन की जगह पे उपयोग कर सकते हैं, या अगर आप चाहें तो उसको उपयोग कर सकते हैं एक्शन एप्लीकेशन की जगह पे। पर मैंने जो यहाँ वर्कफ्लो क्रिएट करी है उसमें मैंने ट्रिगर एप्लीकेशन में रखा है गूगल फॉर्म्स को और एक्शन एप्लीकेशन की जगह पे रखा है WebinarKit एप्लीकेशन को। और उन दोनों की मदद से मैं कुछ ऐसा कर रहा हूं कि जब भी कोई न्यू गूगल फॉर्म रिस्पॉन्स मैं रिसीव करता हूं तो उसके ऐसा होते ही वो ऑटोमेटिकली उस डिटेल्स के बेसिस पे एक रजिस्ट्रांट ऐड कर देता है मेरे WebinarKit की एप्लीकेशन में। तो ये सब कैसे होता है, आइए देखिए। तो प्रोसेस को शुरू करने के लिए आप अपने ब्राउज़र पर लिखिए pabbly dot com slash connect, then enter कर दीजिए। ऐसा करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे, जहाँ पर अगर आपने पहले कभी कोई अकाउंट क्रिएट नहीं करा है तो प्लीज़ इस साइन अप फ्री बटन का उपयोग करते हुए फ्री में एक अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। और अगर आप पहले से ही हमारी सर्विसेज का उपयोग कर रहे हैं तो साइन इन पे क्लिक कीजिए। साइन इन पे क्लिक करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly के ऑल ऐप सेक्शन की ओर, जहाँ करेंगे access now to Pabbly Connect. और ऐसा करते ही हम फाइनली आ जाएंगे हमारे अकाउंट की डैशबोर्ड पे, जहां करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो। और पहले इस वर्कफ्लो को कोई नाम देंगे, for example Google Forms to WebinarKit automation. आप इसे कोई और नाम भी दे सकते हैं। ऐसा करने के बाद क्रिएट पे क्लिक कीजिए और क्रिएट पे क्लिक करते ही ये ले आएगा हमें Pabbly Connect के ट्रिगर और एक्शन विंडो की ओर, जहां पर ट्रिगर एप्लीकेशन कहती है जब ऐसा होता है तो क्या होता है, जब भी हम किसी एप्लीकेशन से डेटा रिसीव करते हैं तो यहाँ क्या हो रहा है, हमारी इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन से डेटा आ रहा है तो वो बन जाएगी हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन। और ऐसा होने पे एक्शन एप्लीकेशन कहती है तो ऐसा करो। अब क्या करो, जो डेटा आपने अपने ट्रिगर एप्लीकेशन से रिसीव किया है ना, वो एक्शन एप्लीकेशन की मदद से किसी दूसरी एप्लीकेशन में फॉरवर्ड कर दीजिए। तो हमारे केस में क्या हो रहा है कि जब भी कोई गूगल फॉर्म सबमिशन होता है तो उसके ऐसा होते ही हम चाहते हैं उसकी डिटेल्स के बेसिस पे एक रजिस्ट्रांट क्रिएट करना हमारे WebinarKit के वेबिनार के लिए। तो उसके लिए यहाँ पर जो ट्रिगर एप्लीकेशन है वो मैं चूज़ करूँगा गूगल फॉर्म्स। ऐसा करते ही यहाँ मुझे चूज़ करना होगा ट्रिगर इवेंट। तो ये वाला ट्रिगर इवेंट क्या होता है, तो ट्रिगर इवेंट वो इवेंट होता है जिसके बेसिस पे हम हमारी वर्कफ्लो को स्टार्ट करना चाहते हैं। तो अगर मैं इसकी ड्रॉप डाउन में आता हूँ तो आप देख सकते हैं इसमें एक ट्रिगर इवेंट है with the name new response received. इसका ये मतलब हुआ कि जब भी कोई new Google form response receive हो तब जाके ये जो हमारी वर्क फ्लो है वो स्टार्ट हो जाए। तो मैं उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और ऐसा करने के बाद आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने ट्रिगर इवेंट को यहाँ से चूज़ किया, इसने मुझे यहाँ पर एक वेबहुक यूआरएल दे दिया है। तो भला ये वेबहुक यूआरएल किस लिए? तो वो किस लिए? क्योंकि हम जानते हैं कि गूगल फॉर्म्स और Pabbly Connect ये दोनों अलग-अलग एप्लीकेशन है और अगर हम चाहते हैं कि इन दोनों एप्लीकेशन के बीच में कोई इंटीग्रेशन हो जिसकी मदद से हम वो गूगल फॉर्म के रिस्पॉन्सेज रिसीव कर सके हमारी Pabbly Connect के वर्कफ्लो में, तो उसके लिए हमें इसका उपयोग करना होगा, क्योंकि वेबहुक यूआरएल एक ऐसा यूआरएल होता है जो मदद करता है डेटा ट्रांसफ़र करने में किसी भी दो एप्लीकेशन के बीच में। तो पहले तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूं और कॉपी करने के बाद मैं आपको लेके चलूँगा कहाँ, मेरी गूगल फॉर्म्स की ओर। तो मैंने मेरी गूगल फॉर्म एप्लीकेशन में बहुत सारे फॉर्म्स क्रिएट किए हैं, जिसमें से अभी-अभी मैंने एक फॉर्म क्रिएट किया है with the name webinar registration form. और यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन डिटेल्स मुझे चाहिए वो चाहिए मुझे first name, last name, email address और फ़ोन नंबर। तो आपको जो डिटेल्स चाहिए उस हिसाब से आप भी गूगल फॉर्म्स पे फ्री में फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। तो अब आपने देखा मैंने एक वेबहुक यूआरएल कॉपी किया था, तो वो मुझे कहाँ ऐड करना है, तो वो ऐड करने के लिए मैं जाऊँगा इसके रिस्पॉन्सेस में और रिस्पॉन्सेज में जाते ही यहाँ मुझे आइकन मिलेगा स्प्रेडशीट क्रिएट करने का। तो ये कौन सी स्प्रेडशीट की बात कर रहा है, तो ये बात कर रहा है गूगल स्प्रेडशीट की। तो मैं इसको क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद मैं जाऊँगा क्रिएट अ न्यू स्प्रेडशीट के साथ। ऐसा करते ही आप देख सकते हैं कि न्यू टैब में एक विंडो ओपन हो गई है जिसमें हमारे वेबिनार रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो क्रिएट किया है उसके रिस्पॉन्सेज के लिए एक स्प्रेडशीट ऑटोमेटिकली यहाँ बन चुकी है। और जो फील्ड्स मैंने ऐड करी थी मेरी गूगल फॉर्म्स में, जैसे कि first name, last name, email address और फ़ोन नंबर, वो यहाँ पर आ चुकी हैं। तो अब मैं क्या चाहता हूँ कि जब भी मेरा फॉर्म फिल हो तो फॉर्म फिल होने से क्या होगा, यहाँ पर वो डेटा आ जाएगा, क्योंकि ये रिस्पॉन्स इसका ही रिसीव कर रहा है इस पर्टिकुलर गूगल फॉर्म का। तो जैसे ही यहाँ पर ये रिस्पॉन्स आएगा, ऐसा होते ही वो रिस्पॉन्स कहाँ मेरी Pabbly Connect की वर्कफ्लो में भी आ जाए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा इसकी एक्सटेंशंस पे, then add ons, get add ons. Get add ons पे क्लिक करते ही ये लेकर आएगा मुझे गूगल के वर्क स्पेस मार्केट प्लेस पे, जहां मैं सर्च करूंगा एप्लीकेशन जो कि है Pabbly Connect webhooks. Pabbly Connect webhooks को सर्च करते ही यहाँ मुझे रिजल्ट में मिल जाता है Pabbly Connect webhook की एप्लीकेशन। तो इसे मैं ओपन करता हूँ और ओपन करने के बाद मैं आपको बता दूँ यहाँ पर आपको मिलेगा इंस्टॉल का बटन, अगर आपने इसको कभी इंस्टॉल नहीं किया हो तो। तो आप सिंपली इंस्टॉल बटन पर क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लीजिए। लेकिन आप देख सकते हैं अभी ये अनइंस्टॉल का बटन शो कर रहा है, रीज़न क्योंकि मैं इसे पहले ही इंस्टॉल कर चुका हूं। तो मैं इसे क्लोज़ करूंगा और क्लोज़ करने के बाद दोबारा जब मेरे एक्सटेंशंस पे जाऊंगा तो यहाँ नीचे आप देख सकते हैं मेरे Pabbly Connect webhook को। तो मैं जाऊंगा इसकी इनिशियल सेटअप में और ऐसा करते ही यहाँ पर ये जो मेरी पर्टिकुलर शीट है ना with the name form responses, तो उसके इनिशियल सेटअप में ये मुझे लेकर आया है, जहाँ पर मुझे पहला ऑप्शन है ऐड करने का वेबहुक यूआरएल। तो इसमें मैं ऐड करूँगा वो वेबहुक यूआरएल जो मैंने कॉपी किया है मेरे वर्कफ्लो से, तो मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। देन बात आती है ट्रिगर कॉलम की। तो ये ट्रिगर कॉलम क्या है? तो जैसा कि आप जानते हैं कि जो डेटा है हम हमारे स्प्रेडशीट में ऐड करते हैं वो करते हैं कॉलम्स के अंदर, और वो कॉलम स्टार्ट होते हैं ए से लेके जेड तक। तो यहाँ पर जो ट्रिगर कॉलम हमें ऐड करना है वो करना है हमारी स्प्रेडशीट का last filled column. Last filled column कैसे? अब जैसे आप देख सकते हैं यहाँ ये स्टार्ट होता है टाइम स्टैम्प से, जो कि है कॉलम ए, और यहाँ जो कॉलम ई है उसमें लास्ट जो डेटा है एडेड है फ़ोन नंबर। आगे कॉलम एफ में जो डेटा है कुछ भी नहीं है, वो टोटल ही ब्लैंक कॉलम है। जो लास्ट फील्ड कॉलम हुआ वो हुआ हमारा कॉलम ई। दो यहाँ पर ट्रिगर कॉलम ई डालने से होगा क्या कि जब भी हमारे कॉलम ई में डेटा आएगा तो उसके ऐसा होते ही यहाँ से ये ट्रिगर फायर होगा और उसके ऐसा होते ही हमारे Pabbly Connect के वर्कफ्लो में इसका रिस्पॉन्स आ जाएगा। तो आप भी आपका जो भी लास्ट फील्ड कॉलम है उसे यहाँ डाल दीजिएगा, देन सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। सबमिट पे क्लिक करते ही यहाँ पर आपका जो कॉन्फ़िगरेशन है वो सेटअप हो जाएगा सक्सेसफुली। देन आप इसे क्लोज कीजिएगा, वापस जाइएगा एक्सटेंशंस में और इस बार इस पे सेंड ऑन इवेंट बटन को सिलेक्ट कीजिएगा। और ऐसा करते ही यहाँ पर ये वर्किंग दिखाएगा और वर्किंग ख़त्म होते ही फाइनली आपका जो ये इंटीग्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ ये इंटीग्रेशन तो कंप्लीट हो चुका है और ऐसा होने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वेट कर रहा है एक वेबहुक रिस्पॉन्स के कैप्चर होने का। तो भला वो किस लिए? तो वो इसलिए क्योंकि हमने हमारी एप्लीकेशन चूज़ करी है गूगल फॉर्म्स और हमारा ट्रिगर इवेंट है न्यू रिस्पॉन्स रिसीव्ड। तो ये उस ही न्यू रिस्पॉन्स का इंतज़ार कर रहा है और वो रिस्पॉन्स यहाँ आएगा तभी तो हम उसके बेसिस पे हमारी ये वर्कफ्लो क्रिएट कर सकेंगे, मतलब हमारी एक्शन एप्लीकेशन में उसको ऐड कर सकेंगे। तो उसे करने के लिए करना क्या है, आप जब ये इंटीग्रेशन कंप्लीट कर लें तो आप जाइए आपकी फॉर्म की ओर और, और उसको प्रीव्यू कर लीजिए। फॉर्म प्रीव्यू होते ही आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो यहाँ ओपन हो जाएगा। तो आप उसमें कोई डिटेल्स ऐड कर दीजिए। फर्स्ट नेम की बात आ रही है तो मैं ऐसे ही कोई डमी डिटेल डाल देता हूँ, लाइक डिटेल। लास्ट नेम रख देता हूँ मैं इसका डेमो, और यहाँ पर ईमेल एड्रेस भी कुछ ऐसे ही बना देता हूँ, demo dummy seven four five at the rate demo dot com. एक डमी डिटेल ही मैं ऐड कर रहा हूँ एज सच, क्योंकि मैं आपको एक यहाँ पे टेस्ट करके दिखा रहा हूँ। और फ़ोन नंबर, तो फ़ोन नंबर मैं यहाँ पर ऐसे ही डाल देता हूँ नाइन लगा के स्टार स्टार स्टार।
देन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने जो डिटेल्स हैं वो फिल कर दी हैं इस फॉर्म की, और जैसे ही मैं सबमिट करूँगा तो सबमिट होने से यहाँ आ जाएगा इसका रिस्पॉन्स, और जैसे ही यहाँ रिस्पॉन्स पहुँचेगा तो आप देखेंगे कि मेरी वर्क फ्लो वो भी इसको कैप्चर कर लेगी। तो मैं वापस आता हूँ, सबमिट करता हूँ इस फॉर्म को, और यहाँ आप देख सकते हैं कि your response has been recorded. तो चलता हूँ मेरी स्प्रेडशीट पे और यहाँ आप देख सकते हैं कि इसने भी इसका कैप्चर कर लिया है वो रिस्पॉन्स को। अब यहाँ रिस्पॉन्स आ गया है तो मैंने इसके एक्सटेंशंस में ऐड की थी वो वर्क फ्लो लिंक, तो उस वजह से मेरी इस वर्क फ्लो में भी इसका जो डिटेल्स है वो आ चुकी हैं। आप देख सकते हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड, और यहाँ पर वो टाइम स्टैम्प ये है nine seventeen two thousand twenty two और ये जो दो बज के सत्ताईस मिनट इक्यावन सेकेंड। तो मैं आता हूँ और आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर वो सेम टाइम स्टैम्प और जो डिटेल्स जैसे फर्स्ट नेम मैंने दिया था detail, last name demo, email address था demo dummy seven forty five at the rate demo dot com, और साथ ही साथ वो फ़ोन नंबर, उसकी डिटेल यहाँ आ चुकी है विद दी स्प्रेडशीट नेम, ये है ना वो स्प्रेडशीट का नाम। तो यहाँ तो रिस्पॉन्स आ चुका है। अब इस रिस्पॉन्स के बेसिस पे मैं क्या चाहता हूँ, मैं इसको रजिस्टर करना चाहता हूँ मेरे वेबिनार के लिए webinarkit एप्लीकेशन में। तो यहाँ पर एक्शन एप्लीकेशन जो है वो मैं चूज़ करूँगा webinarkit, और ऐसा होते ही यहाँ पर भी मुझे कुछ एक्शन इवेंट्स मिलेंगे। तो जिसमें से मैं जाऊँगा न्यू वेबिनार रजिस्ट्रेशन के साथ कि एक न्यू यूज़र जो है वो रजिस्टर हो जाए मेरे webinarkit के वेबिनार के लिए। देन कनेक्ट पे क्लिक करूंगा, उसके लिए करूंगा ऐड न्यू कनेक्शन, और ऐड न्यू कनेक्शन के लिए यहाँ पर क्या लगेगा, एक टोकन, किसका, हमारे वेबिनार अकाउंट का। तो उसके लिए आप जाइएगा आपके अकाउंट सेक्शन में वेबिनार के। तो ये रही मेरा webinarkit के पहले तो डैशबोर्ड, मैं जाऊंगा इसके सेटिंग्स में। सेटिंग्स के अंदर जब मैं थोड़ा नीचे जाऊंगा तो यहाँ पर मुझे ऑप्शन मिलेगा एपीआई एक्सेस का, तो उसमें मिल जाती है मुझे मेरी प्राइवेट एपीआई की। इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं इसे पेस्ट कर दूंगा टोकन सेक्शन में। ऐसा करने के बाद जब मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर जो मेरे webinarkit की एप्लीकेशन का ऑथोराइजेशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। और ऐसा होते ही यहाँ पर ही मुझे कह रहा है सिलेक्ट करने को वेबिनार आईडी। तो अगर मैं ड्रॉप डाउन ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हैं वो तमाम वेबिनार जो मैंने क्रिएट किए हैं मेरी एप्लीकेशन में, वो मैं आपको यहाँ भी दिखा देता हूँ। ये रहे वो वेबिनार्स। तो इसमें से मैं जाना चाहता हूँ इस webinar on YouTube video marketing के साथ। रीज़न ये एक्टिव भी है और मैं पहले भी काफ़ी रजिस्ट्रांट्स को उसके लिए रजिस्टर कर चुका हूँ। तो मैं अगर यहाँ आया ही हूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ रजिस्ट्रांट्स जो पहले से इसमें ऐड है।
तो आप देख सकते हैं कि ये तमाम जो भी रजिस्ट्रांट्स हैं इसमें एडेड, और इसमें आप ये भी देख सकते हैं जो लास्ट रजिस्ट्रांट ऐड हुआ है उसका ईमेल एड्रेस है dummy one two three at the rate example dot com और first name dummy, last name name, और यहाँ पर मोबाइल नंबर वही है क्योंकि ऐसा मैंने ही रजिस्ट्रेंट इसमें ऐड किया था। ये है dummy one two three at the rate example dot com. लेकिन मैं जिसे यहाँ पर ऐड करना चाह रहा हूँ उसका ईमेल एड्रेस है demo dummy seven forty five at the rate demo dot com. ठीक है, तो लास्ट रजिस्ट्रेंट आपने यहाँ देख लिया है। अब आप देखेंगे कैसे ही वर्कफ्लो की मदद से एक न्यू रजिस्ट्रांट ऐड हो जाएगा। तो मैं आता हूँ यहाँ से और पहले तो सिलेक्ट कर लेता हूँ मेरी वो वेबिनार को, जो कि है webinar on YouTube video marketing. अब उसे चूज़ करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं वो फील्ड्स जिसके बेसिस पे मैंने वो फॉर्म क्रिएट किया था, जिसमें चाहिए email address, first name, last name और बाकी की डिटेल्स। तो यहाँ पर हमें करना क्या होगा, वो डिटेल्स को यहाँ हमें ऐड करना होगा, लेकिन मैनुअली नहीं। रीज़न क्योंकि अगर मैनुअली डिटेल यहाँ ऐड करूँगा मैं और उसके बाद क्लिक करूँगा save in send test request button को, तो होगा क्या, वो जो भी डिटेल्स है वो एक बार तो वो रजिस्ट्रांट ऐड हो जाएगा, लेकिन इन फ्यूचर भी वो सेम डिटेल्स के बेसिस पे बार बार सेम रजिस्ट्रांट ही क्रिएट होता चलेगा। रीज़न ये है क्योंकि मैं एंटर कर रहा हूँ क्या, मैनुअली उसको। तो उससे बचने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पे जो डेटा है उसे मैप करना होगा। तो आप सोच रहे होंगे ये मैप कैसे होता है और उससे होगा क्या, तो पहले मैं आपको बताता हूँ मैप करके। मैप करने के लिए सिंपली इस पर क्लिक कीजिए, देन क्लिक करते ही यहाँ पर आपको ड्रॉप डाउन मिलेगा आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन का। हमारे केस में वो है गूगल फॉर्म्स, तो उसे ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ हमें क्या चाहिए, ईमेल एड्रेस। तो ईमेल एड्रेस यहाँ आपको दिख जाएगा, उसको सिंपली सिलेक्ट कर लीजिए और सिलेक्ट करते ही यहाँ पर क्या हुआ, ये जो पर्टिकुलर डेटा है वो मैप हो चुका है। तो इसे कहते हैं मैप करना। और इसे मैप करने से होगा क्या, जब भी न्यू फॉर्म फिल होगा, न्यू रिस्पॉन्स आएगा, तो जाहिर सी बात है उसका ईमेल एड्रेस कुछ और होगा, नेम कुछ और होगा, फ़ोन नंबर कुछ और होगा। तो जो भी डिटेल्स के बेसिस पे वो रिस्पॉन्स आएगा, यहाँ पर मैप होने की वजह से हमारे वर्कफ्लो में वो उस रिस्पॉन्स को ऑटोमेटिकली कैप्चर करेगा और ऐसा होते ही हमारी जो एक्शन एप्लीकेशन है WebinarKit, उसकी वेबिनार के लिए उसे ऐड कर देगा एज अ रजिस्ट्रांट। ठीक है, तो अब ईमेल एड्रेस मैप करने के बाद यहाँ पर मैं मैप करूँगा फर्स्ट नेम, वैसे ही जैसे मैंने ईमेल को मैप किया है, देन लास्ट नेम, आगे बढ़ते हुए कंट्री कोड, वहाँ पर कोई कंट्री थी नहीं, फ़ोन नंबर हाँ वो अवेलेबल है, उसको मैप कर लेता हूँ। और बाकी यहाँ पर कस्टम फील्ड है, तो कस्टम फील्ड में मैं कोई डेटा ऐड नहीं करना चाहता हूँ, तो आप कोई डेटा ऐड करना चाहें तो इसमें कर सकते हैं। पर अब मैं जाऊँगा इसकी रिक्वायर्ड फील्ड की ओर, जो कि है वेबिनार प्रेजेंटेशन डेट। ये सबसे रिक्वायर्ड है कि आप भाई किस दिन उसको प्रेजेंट करवाना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर वो डेट आप जो है मैनुअली डालिएगा, क्योंकि वो होती है आपके हिसाब से डिसाइड। लेकिन मैनुअली डालना है आपको, पर किस फॉर्मेट में, तो वो आपको मिल जाएगा यहाँ इस एग्जाम्पल में। आप जनरली कैसे भी डेट और टाइम नहीं डाल सकते हैं, आपको ये जो फॉर्मेट है उसे फॉलो करना होगा और बड़े आसानी से उसे फॉलो कर सकते हैं। सिंपली आप उसे सिलेक्ट करें, देन कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद उसे पेस्ट कर दीजिए यहाँ। और अभी क्या चल रहा है, अभी जैसे चल रहा है 2022 और ये चल रहा है नौवां महीना और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ 19 तारीख और टाइम यहाँ पे मैं दूंगा, यहाँ इसने दिया है 2 बजे का, तो मैं 12 कर देता हूँ उसको, बारह बज के तीस मिनट। ठीक है, तो यहाँ पर आपने देखा कैसे ही मैंने मेरे वेबिनार प्रेजेंटेशन डेट को मैनुअली यहाँ पे डाला एग्जाम्पल से पहले यहाँ कॉपी करके। तो वैसे ही आप भी यहाँ डाल दीजिएगा। देन फुल डेट, तो फुल डेट का भी यहाँ पर आपको फॉर्मेट विद एग्जाम्पल मिलता है, तो उसे भी कॉपी कीजिए फुल स्टॉप के पहले पहले तक, देन यहाँ पेस्ट कर दीजिए। अब उस दिन वो जो तारीख आप डालें वो कौन सा दिन है वो यहाँ आप मेंशन कीजिए। तो उस दिन है मंडे, तो मैं मंडे लिख देता हूँ। देन महीना कौन सा है, सितंबर, और वहाँ पर जो तारीख हमने सिलेक्ट करी थी वो भी यहाँ दोबारा डालेंगे, तो वो थी 19 और कितने बजे, तो वो बारह बज के तीस मिनट। ठीक है, तो ऐसे ही आप डिटेल यहाँ पर ऐड कर दीजिएगा। और ऐसा करने के बाद जैसे ही save and send test request button पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये जो पर्टिकुलर ईमेल एड्रेस और ये फर्स्ट नेम के बेसिस पे हमारे WebinarKit के उस पर्टिकुलर वेबिनार के लिए ये क्रिएट हो जाएगा एज अ रजिस्ट्रांट। तो उसके लिए वापस एक बार मैं आपको यहाँ लेके चलता हूँ और एक और बार बता दूँ, यहाँ पर जो लास्ट यहाँ पर जो रजिस्ट्रांट है वो है dummy one two three at the rate example dot com. लेकिन अगर मैं करूँगा यहाँ save and send test request button को क्लिक, तो आप देखेंगे न्यू रजिस्ट्रांट ऐड होते हुए स्टेटस बता रहा है ओके, प्रेजेंटेशन डेट भी आ गई और रजिस्ट्रेशन डेट भी आ चुकी है। चल के मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी है dummy one two three at the rate example dot com, तो मैं इसे एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। रिफ्रेश होते ही आप देख सकते हैं तुरंत यहाँ पे रिस्पॉन्स आ गया है। यही ईमेल एड्रेस था, ये first name, last name, mobile number same था। और आगे बढ़ते हुए अगर आप यहाँ देखें तो वो डेट भी आ चुकी है कि किस दिन रजिस्टर हुआ है, किस टाइम रजिस्टर हुआ है और किस दिन और किस टाइम के लिए रजिस्टर हुआ है। ठीक है, तो है ना कितना ही ऑसम automation ये। तो ये वर्कफ्लो आप क्रिएट करने के बाद वापस आइए आपकी वर्कफ्लो पे और देन सेव पे क्लिक कर दीजिए। सेव पे क्लिक करते ही आपका जो डेटा है वो सेव हो जाएगा और यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो कंप्लीट हो चुकी है। अब आपने देखा जब मैं ये वर्कफ्लो क्रिएट कर रहा था तो कैसे ही मैंने यहाँ पे ट्रिगर में रखा गूगल फॉर्म्स को, और ऐसा करने के बाद मैंने वो फॉर्म फिल करके एक यहाँ पे रिस्पॉन्स कैप्चर किया और उस रिस्पॉन्स के बेसिस पे मैंने एक रजिस्ट्रांट ऐड किया save and send test request button के मदद से। लेकिन अगर रियल टाइम में वो फॉर्म फिल होता है तो क्या ऑटोमेटिकली एज अ रजिस्ट्रांट वो ऐड हो जाएगा पर्टिकुलर डिटेल्स के बेसिस पे? तो हाँ, बिल्कुल ऐसा होगा। वो दिखाने के लिए मैं आपको दोबारा लेके चलता हूँ मेरे वेबिनार रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे।
और इसको दोबारा मैं फिल करूँगा, लेकिन विथ न्यू डिटेल्स। तो न्यू डिटेल्स की बात आ रही है तो मैं फर्स्ट नेम रख देता हूँ न्यू और लास्ट नेम यहाँ पे मैं रख दूंगा एज डमी। आगे बढ़ते हुए ईमेल एड्रेस भी ऐसे ही कुछ बना लेता हूँ, new dummy at the rate dummy dot com. Then phone number, phone number मैं इस बार एट लगा के स्टार स्टार लगा देता हूँ, ठीक है। तो दोबारा यहाँ पर जो डिटेल है वो मैंने फिल कर दी है। और आप लोग जानते हैं लास्ट जो रजिस्ट्रांट है वो है demo dummy seven four five at the rate demo dot com, detail demo है इनका नाम, जो मैंने ऐड किया था save in send test request button की मदद से मेरी वर्कफ्लो में। तो अब वापस आऊँगा इस फॉर्म की ओर, अगर मैं इसको सबमिट करता हूँ तो आप देखेंगे कि अब कुछ और मुझे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये फॉर्म फिल होते ही ऑटोमेटिकली वो रजिस्टर हो जाएगा। करता हूँ सबमिट और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रिस्पॉन्स रिसीव हो गया है। चल के मैं पहले आपको स्प्रेडशीट में दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर डेट और वक्त के हिसाब से टाइम स्टैम्प में भी इसका इन्फॉर्मेशन आ गई है। फर्स्ट नेम है new, last name dummy, email address new dummy at the rate dummy dot com और ये जो फ़ोन नंबर है। तो अब मैं आपको लेके आऊँगा मेरे वेबिनार की ओर और यहाँ एक बार इसे रिफ़्रेश करूँगा। रिफ़्रेश होते ही आप देख सकते हैं automation की मदद से ऑटोमेटिकली ये जो पर्टिकुलर यूज़र है वो रजिस्टर हो गया है मेरे Webinarkit के वेबिनार के लिए। आप देख सकते हैं यही ईमेल एड्रेस, यही नाम मैंने दिया था, मोबाइल नंबर और साथ ही साथ ये जब क्रिएट हुआ है देख सकते हैं आप इसके बीच में सिर्फ तीन मिनट का अंतराल है जब तक मैं वो फॉर्म फिल कर रहा था और आपको एक्सप्लेन कर रहा था। और मैंने जो वहाँ पे दिन सेलेक्ट किया था, तारीख सेलेक्ट करी थी, वक्त सेलेक्ट किया था, उसके हिसाब से डेट भी आ चुकी है। तो मतलब ये एकदम बराबर काम कर रहा है। और मैं आपको बता दूं ये automation इसी तरीके से काम करता रहेगा जब तक ये यहाँ पे वर्कफ्लो ऑन रहेगी। आप सब कुछ Pabbly Connect पे छोड़ दीजिए, आपको फिर इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। एक और ख़ास बात, ये जो वर्कफ्लो मैंने अभी क्रिएट करी है इसका जो लिंक है वो मैं आप सबके साथ शेयर करूंगा और वो आपको मिल जाएगा मेरे इस वीडियो डिस्क्रिप्शन के साथ। तो अगर आप देखना चाहते हैं मेरे इस वर्कफ्लो को आपके अकाउंट में फ्री में ओपन करके, तो आप ऐसा कर सकते हैं। और अगर आप सेम वर्कफ्लो को इंस्टेंटली क्रिएट भी करना चाहते हैं ना, तो आप कर सकते हैं मेरे इस वर्कफ्लो को क्लोन करके।
तो था ना आसान। और ऐसे ही आसान automation के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई सवाल तो वो हमें बता दीजिए forum dot Pabbly dot com पे। और एक बार हमारी प्राइसिंग लिंक भी जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।